नमस्कार, Gcampaign में Orbital Overlap के इस टुटोरियल में आपका स्वागत है। इस टुटोरियल में हम निम्न सीखेंगे भिन्न प्रकार के Orbitals के बारे में Orbitals को घुमाना और रिसाइज करना। Orbital Overlaps के प्रकार जहां मैं उप्योग कर रही हूं Ubuntu Linux OS version 12.04, Gcampaign version 0.12.10 इस टुटोरियल के अनुसरन के लिए आपको Gcampaign Chemical Structure Editor के साथ परीचित होना चाहिए। यदि नहीं तो संबंदिक टुटोरियल के लिए हमारी वेबसाइट पर जाएं। सबसे पहले देखते हैं कि Atomic Orbital क्या है। Atomic Orbital एक Mathematical Function है। यह परमानों में Electron के सरंग स्वभाव का वर्णन करता है। Orbital Space का वह छेतर है, जहां Electron के पाए जाने की संभावना अधिक्तम होती है। यह एक S Orbital है, यह Spherical Shape रखता है। यहां भिन अक्षो पर P Orbitals हैं। P Orbitals, Dumbbell, Shape के होते हैं। आगे हमारे पास भिन अक्षो पर D Orbitals हैं। D Orbitals, दोहरे Dumbbell, Shape के होते हैं। मैंने एक नई G-Campaign application खोली है। सबसे पहले Orbitals के बारे में सीखते हैं। Add और Modify an Atomic Orbital Tool पर क्लिक करें। Orbital Property विंडू खुलती है। यह विंडू निम्न छेत्र रखती है, Coefficient, Rotation और Type। सबसे पहले मैं Type के साथ शुरू खरूंगी। Default से S Orbital Select किया हुआ है। अब P, D X Y और D Z Square Orbital Radio बटन्स पर क्लिक करें। ध्यान दें कि इसके एक तरफ बिन और्बिटल शेप्स प्रदर्शित हैं। आगे Coefficient और Rotation Properties जाजें। Coefficient Property की वेल्यू माइनस 1 से 1 तक होती है। Coefficient छेत्र वेल्यू उप्योग करके हम और्बिटल का साइज बदल सकते हैं। ध्यान दें कि इसके एक तरफ के और्बिटल का साइज बदल गया है। Rotation Property की वेल्यू माइनस 180 से 180 तक होती है। हम और्बिटल्स को दक्षिनावर्थ या वामावर्थ घुमा सकते हैं। अब या Down Arrows उप्योग करके वेल्यू बदली जा सकती है। अब देखें कि भिन तरह के Positive Overlaps को दर्शाने के लिए और्बिटल्स का उप्योग कैसे होता है। यहां भिन और्बिटल्स के Positive Overlaps के लिए स्लाइड हैं। SS Overlap, SP Overlap, PP Overlap और PP Sidewise Overlap। अब डिस्प्ले एरिया पर Hydrogen अनू बनाएं। कीबोर्ड पर H दबाएं। कोईफिशेंट की वैल्यू 1, Z करें। Add और Modify an Atom Tool पर क्लिक करें। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। निश्यत करें कि Bond Length लगबग 130 हो। डिस्प्ले एरिया पर क्लिक करें। Hydrogen अनू बनता है। अब SS and On Overlap के साथ शुरू करें। Add और Modify an Atomic Orbital Tool पर क्लिक करें। S Orbital पर क्लिक करें। फिर Hydrogen अनू के Hydrogen परमानू पर क्लिक करें। SS and On Overlap को देखें। अब PP and On Overlap बनाएं। कीबोर्ड पर F दबाएं। Add और Modify an Atom Tool पर क्लिक करें। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। निश्चित करें की Bond Length लगभग 200 हो। Display Area पर क्लिक करें। Fluorine अनू बनता है। Add और Modify an Atomic Orbital Tool पर क्लिक करें। P Orbital पर क्लिक करें। PP and On Overlap बनाने के लिए हमें P Orbital की शैतिज दिशा में जरूरत है। अब Rotation Value को 90 तक बढ़ाएं। P Orbital पर क्लिक करें। एक Fluorine अनू पर क्लिक करें। इसी प्रकार प्रक्रिया दोहराएं और P Orbital को – 90 तक घुमाएं। Fluorine अनू पर क्लिक करें। यदि आप Orbital को इस पष्ट रूप से नहीं देख पातें। तो उस इस्थिती में आप Orbital को Resize कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए हमें Coefficient की Value बदलनी पड़ेगी। Orbital पर Right क्लिक करें, Orbital Select करें, फिर Properties पर क्लिक करें। Orbital Properties, Dialog Box खुलता है। उचित Overlap ना मिलने पर Coefficient की Value घटाते जाएं। Close बटन पर क्लिक करें। मैं अन्य Orbitals के लिए इस प्रकेरिया को धराऊंगी। PP End On Overlap को देखें। अब DZ² Orbital उप्योग करके DD End On Overlap बनाएं। फिर Display Area पर क्लिक करें। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। Bond बनाने के लिए Iron परमानों पर क्लिक करें। Add और Modify Anatomic Orbital Tool पर क्लिक करें। DZ² Orbital Radio बटन को सलेक्ट करें। उचित Overlap के लिए Coefficient की Value 0.8 तक घटाएं। DZ² Orbitals Overlap के लिए Bond किये हुए Iron परमानों पर क्लिक करें। DD End On Overlap को देखें। अब P Orbitals के Sidewise Overlap के बारे में सीखें। निश्यत कर लें कि Current Element Carbon है। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। निश्यत करें कि Bond Length 90 के लगभग हो। Display Area पर क्लिक करें। Add और Modify an Atomic Orbital Tool पर क्लिक करें। Coefficient की Value 1 तक बढ़ाएं। P Orbital Radio Button पर क्लिक करें। P Orbital को उधवादर इस्थिती में घुमाएं यदि यह शैतिव इस्थिती में हो। Bonds के किनारों पर क्लिक करें। P P Sidewise Overlap को देखें। इस तरह के Overlap में Orbitals के Lopes समान चिन्न के होते हैं। आगे हम Negative और Zero Overlaps पर जाएंगे। यहां Negative Overlaps की एक स्लाइड है। मैंने एक नई Gcampaign application खोली है। अब मैं दर्शाओंगी की Negative Overlap कैसे बनाते हैं। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। निशित करें की Bond Length 90 के लगबग हो। Display Area पर क्लिक करें। Add or Modify Anatomic Orbital Tool पर क्लिक करें। P Orbital Radio Button पर क्लिक करें। फिर Bond के किनारे पर क्लिक करें। P Orbital को उल्टा करने के लिए इसे 180 degree घुमाएं। फिर Bond के दूसरे किनारे पर क्लिक करें। Negative Overlap को देखें। इस प्रकार के Overlap में Orbital के Loops विपरीत चिन्न के होते हैं। अब सीखें के Zero Overlap कैसे बनाते हैं। यहाँ Zero Overlap के लिए Slide है। Add a Bond Tool पर क्लिक करें। Display Area पर क्लिक करें। Add और Modify an Atomic Orbital Tool पर क्लिक करें। P Orbital पर क्लिक करें। P Orbital को प्रारमभिक इस्थिती में घुमाएं। Bond के एक किनारे पर क्लिक करें। S Orbital पर क्लिक करें। और फिर Bond के दूसरे किनारे पर क्लिक करें। Zero Overlap को देखें। इस प्रकार के Overlap में और्बिटल्स का दिख विन्यास समान नहीं है। अब साराशित करें कि हमने क्या सीखा। इस टुटोरियल में हमने सीखा भिन्य प्रकार के ओवरलाप्स, एंड ओन और साइड वाइज ओवरलाप्स, और्बिटल्स को घुमाना और रिसाइज करना पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो ओवरलाप्स। यहां एक नियाज कार रहे है। हाइडरोजन क्लोराइड अनु के साथ SP and on ओवरलाप बनाएं। DXY, DXY और्बिटल्स के साइड वाइज ओवरलाप बनाएं। अन्य नेगेटिव और जीरो ओवरलाप्स बनाएं। संकेत उचित ओवरलाप के लिए और्बिटल्स को घुमाएं और रिसाइज करें। आपका पूर्ण नियाद कार रहे इस पकार दिखना चाहिए। इस URL पर उपलब्द वीडियो देखें। यह Spoken Tutorial Project को साराइशित करता है। अच्छी bandwidth ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं। Spoken Tutorial Project टीम Spoken Tutorials का उप्योग करके कारेशा लाएं चलाती है। ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं। अधिक जानकारी के लिए एक रपया contact at the.spoken-tutorial.org को लिखें। Spoken Tutorial Project, Talk to a Teacher Project का हिस्सा है। यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राश्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्सित है। इस मिशन पर अधिक जानकारी इस लिंक पर उपलब्द है। IIT Bombay से मैं श्रतियार आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुणने के लिए धन्यवाद। अधिक पर लाई रच्ण थके साट में साटалист के लिए जुणने टापसे लिए लगादान को को बाई दोफे ही हुखब्स